नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। आज की यह जानकारी दिव्यांग विधवा वृद्धावस्था और कुष्ठावस्था इन सभी pension धारकों के लिए है। यदि आप भी इन सभी pension में से किसी भी एक pension का लाभ ले रहे हैं, आज की यह जानकारी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण खास होने वाली है। सभी pension धारक ध्यान दें, हमारे पास pension धारकों के मैसेज आ रहे हैं, कमेंट आ रहे हैं, हमारे बैंक खाते में तीन तीन हज़ार रुपये pension राशि पहुंच चुकी है। क्या हमें e-kyc कराना चाहिए, क्या यह अनिवार्य कराना चाहिए या फिर नहीं कराना चाहिए? आज हम इसी के टॉपिक पर बात करने वाले हैं। आपको बताएंगे कि आपके लिए क्या ज़रूरी है और क्या ज़रूरी नहीं है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। हम बात करें हैं pension योजना के बारे में। आप किसी भी राज्य के pension धारक हो सकते हैं। हरियाणा, पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, किसी भी राज्य के आप pension धारक हो सकते हैं। इन सभी राज्यों में दिव्यांग विधवा वृद्धावस्था और kushtawasta pension धारकों को अलग-अलग pension राशि दी जा रही है। किसी राज्य में तीन हज़ार रुपये हैं, किसी राज्य में एक हज़ार पाँच सौ रुपये pension राशि है, अन्य राज्य में चार सौ रुपये भी pension राशि रखी गई है, एक हज़ार आठ सौ रुपये भी pension राशि रखी गई है, दो हज़ार पाँच सौ रुपये भी हैं, दो हज़ार आठ सौ रुपये भी हैं। दोस्तों कुछ राज्य ऐसे हैं जो प्रतिमाह pension राशि दे रहे हैं और कुछ राज्य ऐसे हैं जो तिमाही अंतराल पर यानी कि तीन महीने बाद pension राशि दिव्यांग विधवा वृद्धावस्था कुष्ठ अवस्था pension धारकों को सरकार देती है। तो दोस्तों हम बात करें pension का e-kyc, क्या सभी pension धारकों को कराना अनिवार्य है या फिर नहीं है? दोस्तों पहले तो आप ये समझिए कि सरकार e-kyc क्यों करा रही है, इसका यानी कि e-kyc कराने का क्या तात्पर्य है सरकार का। तो दोस्तों आप यहाँ पर देखिए, जो अपात्र हैं यानी कि अपात्र कैसे होते हैं, जो pension लेने के हकदार नहीं है, योग्य नहीं है, वह गलत तरीके से अपने सही दस्तावेज बनवाकर सरकार से pension प्राप्त कर रहे थे। तो इन चीज़ों को देखते हुए सरकार ने e-kyc सभी के लिए अनिवार्य किया हुआ है। यदि आप भविष्य में pension प्राप्त करना चाहते हैं तो आपके लिए e-kyc अनिवार्य है। यदि आप नहीं करा पाएंगे तो आने वाले कुछ दिनों में आपको भी यहाँ पर अपात्र श्रेणी में रखा जा सकता है, फिर आपको pension हमेशा के लिए रद्द भी हो सकती है। इसलिए आपको e-kyc कराना अनिवार्य है यदि आप भविष्य में pension प्राप्त करना चाहते हैं, अपनी pension लेना चाहते हैं।
दिव्यांग विधवा वृद्धावस्था और कुष्ठावस्था pension का ekyc सभी के लिए अनिवार्य है। दोस्तों, सरकार कभी भी pension का ekyc जो करा रहे हैं आप, इसकी अंतिम तिथि कभी भी रख सकती है, इसलिए आप जल्द से जल्द अपनी pension का e-kyc करा लीजिए। अब कुछ ऐसे pension धारक हैं कि मालूम नहीं है कि e-kyc कैसे करा सकते हैं। e-kyc कराने के लिए जो आपका डॉक्यूमेंट की आवश्यकता होती है वह आपका आता है आधार कार्ड। पहला दस्तावेज आपका आधार कार्ड है। दूसरा है आपका मोबाइल नंबर। मान लीजिए फर्स्ट टाइम यानी कि पहले जब आपने अपनी pension के लिए आवेदन किया था वह मोबाइल नंबर आपसे खो गया है, तो दोस्तों कोई बात नहीं है, आप नज़दीकी csc सेंटर पर जाकर अपना नया मोबाइल नंबर भी अपडेट करा सकते हैं और वहां से ही आप अपनी pension का e-kyc यानी कि आधार प्रमाणीकरण करा सकते हैं। पहला दस्तावेज आपका आधार कार्ड है, दूसरा आपका मोबाइल नंबर है और तीसरा दस्तावेज है आपकी pension का रजिस्ट्रेशन संख्या। इन तीनों दस्तावेज से आप अपनी pension का e-kyc भी चेक कर सकते हैं। और यदि आपके आवेदन फॉर्म में कोई गलतियां हो रही है, आपके नाम में, स्पेलिंग्स में, मात्राओं में, तो आप वह गलती भी सुधार करा सकते हैं। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है, जिससे हम प्रेरित होते हैं आपके लिए नई नई जानकारी लाने के लिए। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।